हेलो दोस्तों, Ansh technical job centre YouTube channel पे एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम अपने YouTube channel Ansh technical job centre पे एक न्यू ITI से related latest campus placement notification update लेके आप लोगों के सामने हैं, ठीक है। तो दोस्तों, ये जो कंपनी का, जिस कंपनी का ये नोटिफिकेशन अपडेट आया है तो वो आप लोग देख सकते हैं, कंपनी नेम है Hitachi automotive system private limited, ठीक है। काफ़ी अच्छी खासी कंपनी है ये। चलिए इसके फुल पूरा इंफॉर्मेशन इसका फुल डिटेल से समझते हैं। Company name Hitachi private limited, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, दिखाते हैं इसमें जो आपका जॉब प्रोफाइल रहेगा वो ट्रेनिंग की पोस्ट रहेगी और नंबर ऑफ वैकेंसीज जो हैं टोटल पोस्ट सौ पोस्ट हैं, ठीक है। जेंडर की बात करते हैं तो मेल एंड फीमेल कैंडिडेट दोनों एलिजिबल हैं Hitachi automotive system private limited company के Campus Placement के लिए, ठीक है। तो दोस्तों दोनों मेल एंड फीमेल दोनों कैंडिडेट एलिजिबल हैं। जॉब लोकेशन जो होने वाला है वो नोएडा उत्तर प्रदेश, यानी कि हिटाची ऑटोमोटिव सिस्टम का जो एक प्लांट नोएडा उत्तर प्रदेश में स्थित है, उसी प्लांट के लिए ये रिक्वायरमेंट निकल के आई है, ठीक है। क्वालिफिकेशन की बात करते हैं तो ITI पास आउट और डिप्लोमा पास आउट दोनों कैंडिडेट एलिजिबल हैं। या तो आपके पास ITI पास आउट होना चाहिए, ITI का सर्टिफिकेट होना चाहिए, चाहे वो एनसीवीटी से हो चाहे एससीवीटी से, या तो आपके पास डिप्लोमा का सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है। दोनों कैंडिडेट एलिजिबल हैं Hitachi automotive system private limited company के Campus Placement के लिए, ठीक है। एज लिमिट की बात करते हैं दोस्तों तो 18 से 35 साल, यानी कि काफ़ी अच्छी खासी एज बाउंडेशन रखा है Hitachi automotive system private limited ने, ठीक है। सैलरी एंड बेनिफिट की बात करते हैं तो ITI वालों को जो सैलरी ये प्रोवाइड करेगी ये कंपनी वो दस हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ आठ घंटे की ड्यूटी का, ठीक है। डिप्लोमा वालों को जो सैलरी देगी कंपनी वो तेरह हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ आठ घंटे की ड्यूटी, ठीक है। तो यानी कि जो भी आ, सही चीज़ जो भी रियल है मैं वही चीज़ बताता हूँ, फेक न्यूज़ में बताता नहीं हूँ, ठीक है। आपको जो सैलरी ये कंपनी देगी वो दस हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ ITI की सैलरी है और डिप्लोमा वालों की सैलरी तेरह हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अदर बेनिफिट की बात करते हैं तो bus and canteen facilities provide company की तरफ से फ्री है, ठीक है। डॉक्यूमेंट की बात करते हैं तो दस की marks, ITI marksheet, diploma marksheet, Aadhaar card, PAN card, पांच पासपोर्ट साइज कलर फोटो, ये सारे डॉक्यूमेंट लेके आपको Hitachi automotive system private limited company के Campus Placement के लिए जाना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, इंटरव्यू लोकेशन की बात करते हैं तो आप लोग देख सकते हैं ये जो Campus Placement का आयोजन हो रहा है वो गवर्नमेंट ITI यानी कि औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान अलीगंज लखनऊ, यानी कि ये जो Campus Placement लगाया जा रहा है वो औद्योगिक गवर्नमेंट सॉरी दोस्तों, राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान अलीगंज लखनऊ और दिनांक है 14 फरवरी 2024। तो जो भी नियर बाई कैंडिडेट जो गवर्नमेंट ITI अलीगंज लखनऊ के नियर बाई हैं, जो पहुंच सकते हैं वहां, तो वो लोग अगर आप लोग ITI पास आउट हैं और दोस्त आप लोग डिप्लोमा पास आउट अगर हैं और आपको Hitachi automotive system private limited Noida Uttar Pradesh में जॉब करने के लिए इच्छुक हैं, तो आप लोग 14 फरवरी 2024 को सुबह 10 बजे गवर्नमेंट ITI अलीगंज लखनऊ उत्तर प्रदेश में जाके अपना सिलेक्शन इंटरव्यू के माध्यम से ले सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों ये था इन्फॉर्मेशन जो मैं दिया आपको, वो Hitachi automotive system private limited की तरफ से जो Campus Placement का आयोजन किया जा रहा है उसके बारे में मैंने पूरा फुल डिटेल से आपको समझाया और बताया। ठीक है, तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियोज़ में next campus placement notification update लेके या गवर्नमेंट जॉब अपडेट लेके के लिए। तब तक के लिए दोस्तों थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद दोस्तों।